दो दिवसी दोरे पर 36 गड़ पहुंचे कॉंग्रिस के राष्टिय धक्ष राहूल गांधी ने 36 गड़ की रमन सरकार और दिल्ली की मोधी सरकार पर जम कर हमला बोला। बस्तर के पकांजूर से अपने चुनावी अभियान की शुरुआत करते वे उन्होंने भाजपार पर तीखा निशाना साधा। राहूल गांधी ने कहा कि भाजपा हमेशा पूंजी पतियों के साथ रही है जबकि कॉंग्रिस की सरकार आखरी पंक्ति के लोगों के साथ खड़ी है। राहूल गांधी ने भाजपा सरकार को पूंजी पतियों की सरकार करार देते हुए कहा। मेहुल चौकसी, विजय मालिया, ललित मोदी, सहित, तमाम भगोडे उद्धोग पतियों का जिक्र करते हुए राहूल गांधी ने कहा। क्याम लोगों की गाड़ी कमाई लूट कर फरार हो गए और सरकार ने उन्हें विदेश जाने की खुली छूट दे दी। आपको पता मी दिए आपको तुछ लाइन के खड़ दिया था नोट बंदी कर दिया था नोट बंदी कर दिया। अमने आप से पूछना जाता हूँ आप समय लाइन में बढ़े थे। बैक के समय ले खड़े थे आप ? कोई है यहाँ पर बैक के समय खा नी था आले धन वाला लाइन में एक नी दिखा। राहुल गांधी ने नौन घोटाले को लेकर भी भाजबस सरकार पर निसाना साथा। उन्होंने कहा कि दोसियों का बचाओ करने का काम राजज सरकार ने किया है। साथ ही राहुल ने किसानों के कर्ज माफी की बात को दोहराते हुए कहा कि अगर 36 गड़ में कॉग्रेस की सरकार बनती है तो किसानों का 10 दिनों में कर्जा माफ कर दिया जाएगा। वैं दो साल का किसानों का बोनस बकाया भी उन्हें दिया जाएगा। You decide